Hello Friends, मैं हो विकास और आज हम बात करने वाले हैं कि hosting यानि web hosting क्या होती है और यह क्यों जरूरी होती है तो आए जानते हैं अगर आपने खुद की अपनी एक website बनाई है या आप अपनी website बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपकी जो वेबसाइट है वेब इंटरनेट पर दिखाई दे इंटरनेट पर रहे तो यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट को इंटरनेट पर रखने के लिए hosting यानि web hosting की जरूरत पड़ेगी इसके लिए मैं आपको छोटा सा उदारन देता हूँ जिससे आपको जल्दी समझ में आ जाएगा मानली जी आप गाउं में रहते हैं यहाँ पे आपको गाउं में घर है खुद का और यहाँ पे आप दिल्ली आते हैं घूमने के लिए पढ़ने के लिए या जॉब करने के लिए आप जोबी करने के लिए है तो यहाँ पे अगर आप दिल्ली में रहना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको एक घर की जरूरत होगी तो यहाँ पे आप एक घर किराय पे लेंगे और यहाँ पे अगर आप घर किराय पे लेते हैं तो वहाँ पे आप रह सकेंगे आसानी से और इसके लिए आपको मंतली पे करना पड़ेगा जिसका वो घर है कुछ इस तरीके से ही वेब होस्टिंग काम करती है खुद की वेब होस्टिंग बनाना बहुत ही महंगा होता है और इसको मैंटन रखना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है इसलिए अगर आप अपनी वेब साइट बनाना चाते हैं और अगर चाते हैं कि वह इंटरनेट पे दिखाई दे तो आपको एक अच्छी और बहतर वेब होस्टिंग खरीदनी पड़ेगी ताकि कोई भी वेक्ति कभी भी आपकी वेब साइट पर आ सके और आपकी वेब साइट पर विजिट करके आपकी वेब साइट को यूज कर सके अगर आप बिना वेब होस्टिंग के वेबसाट बनाना चाहते हैं तो आप ब्लोगर का सहरा ले सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई मेरी वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा